एक करके जा रहा था कि शायद यूएस मार्केट में बहुत बड़ी रैली आए और फ्यूचर्स में भी तेज़ी हाँ। आए। अगर डोनाल्ड ट्रंप जीतते हुए दिखाई देते हैं जो अब तक लग रहा है यहाँ पर तो आई थिंक वो शायद कल मार्केट ने प्राइस इन करने की कोशिश की और गिफ्ट निफ्टी सुबह काफ़ी ऊपर था लेकिन अब नीचे आ गया है क्योंकि आई थिंक काफ़ी कुछ मार्केट शायद कल प्राइस इन कर चुका है। प्लस आशीष क्या होता है ना आप ओवरनाइट कोई बड़ा रिस्क नहीं कैरी करते हैं जब मार्केट रिएक्ट करेगा न्यूज़ पर। अगर अगर तो ये डिसीजन live market are में आना होता तो शायद कल इतनी बड़ी रैली नहीं आती। लेकिन शॉर्ट्स को भी कल एक बार लगाओ कि हम कवर करके जाते हैं कल को अगर 400-500 पॉइंट गैप अप हो गया तो। तो इसके लिए मुझे लगा कि कल जो मार्केट में आया वो एक शानदार शॉर्ट कवरिंग मूव था। लेकिन इसमें एक चीज़ मैं जोड़ देता हूँ हमने हमने लगातार एक बात की है कि अगर मार्केट की रिकवरी को कोई लीड करेगा तो बैंक्स होंगे। और बैंक निफ्टी पर एक अप्रोच ये रही है कि बैंक निफ्टी पर शॉर्ट नहीं करना बैंक निफ्टी पर आपको बाय ऑन डिप्स की रणनीति रखनी है भले निफ्टी पर सेल ऑन रैली है लेकिन बैंक निफ्टी वीक नहीं है। और कल देखिए बैंक निफ्टी में क्या जोरदार तेजी आई और किस तरीके से बैंक निफ्टी हज़ार पॉइंट भागा कल। तो जैसे मैं कह रहा था एक इलेक्शन रिजल्ट से पहले और वीरू ने बिल्कुल सही कहा है 2016 की मेमोरी सबको सबको होगी कि किस तरीके से मार्केट इतना वॉलेटाइल था। बड़ा गैप डाउन बड़ा गैप अप कुछ भी हो सकता है मार्केट में तो लोग शॉर्ट नहीं लेके जाना चाहते थे सिस्टम में कोई टेंशन नहीं है। मुझे लग रहा है आज ग्लोबल मार्केट में काफ़ी वॉलेटिलिटी होगी। आई थिंक आप ऑलरेडी देख रहे हैं काफ़ी हद तक स्विंग हो रही है वहाँ पर। अभी ये कहना बहुत जल्दबाजी होगी कि बस अब ख़त्म हो गया सब कुछ worst is over and the market. मैं कल तीन चार मैसेजेस पढ़ रहा था कई बहुत लोग कह रहे हैं कि अब वी शेप रिकवरी आएगी। हो सकता है आ जाए लेकिन मतलब नॉर्मली वी शेप रिकवरी के लिए मुझे इसमें कोई ट्रिगर दिखता नहीं है। आ जाएगी तो बहुत अच्छी बात होगी वैसे। लेकिन एक चीज़ क्लियर है मार्केट में बैंक निफ्टी आउट परफॉर्म कर रहा है। अब जो रीज़न मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा उसका एग्जांपल देता हूं। अब पीक से निफ्टी आठ परसेंट नीचे है बैंक निफ्टी सिर्फ चार परसेंट नीचे। ठीक है तो चार परसेंट की करेक्शन कोई बहुत ज़्यादा नहीं होती। एक पॉसिबिलिटी ये भी है कि निफ्टी भले ही ऑल टाइम हाई हिट ना करे बैंक निफ्टी कर दे। ये एक पॉसिबिलिटी है मार्केट में। और बैंक निफ्टी ने क्या किया? बैंक निफ्टी ने हंड्रेड एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को बार बार डिफेंड किया। कल का भी लो exact hundred exponential moving average अक्टूबर का लो तो गया ही नहीं मार्केट बैंक निफ्टी वहाँ पर उससे हज़ार पॉइंट पहले बाउंस कर गया। और हमारे पिछले कुछ दिनों से अप्रोच क्या रही है चैनल पर? चैनल पर अप्रोच एक बहुत सिंपल रही है। निफ्टी को sell on rally bank Nifty को बाय ऑन डिप्स ये एक अप्रोच रही है चैनल पर। और हाँ आज अगर निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों डे हाई पर बंद हो गए जैसा कल हुआ है तो जो हमारा एक अजम्पशन है कि दो दिन चाहिए हमें मार्केट को लगातार डे हाई पर क्लोज होने का वो कंडीशन फुलफिल होगी। पहले कई बार हुआ है इस मूव में जिसमें एक दिन हम डे हाई पर बंद हुए उसके बाद अगले दिन से फिर मार्केट ने स्लिप करना शुरू कर दिया। तो इसके लिए इस बार मैं थोड़ा ज़्यादा कॉशियस हूँ और इसके लिए मैं वेट करूँगा। और एक चीज़ निफ्टी में क्रूशियल लेवल है चौबीस पाँच सौ का। कल भी हमने बात की थी कि चौबीस पाँच सौ के ऊपर जब तक बंद ना हो कॉन्फिडेंस नहीं लौटेगा। चौबीस पाँच सौ के ऊपर बंद हो जाएं दो दिन तीन दिन डे हाई पर बंद हो जाएं तो कॉन्फिडेंस थोड़ा सा मार्केट में वापस लौटेगा। एज ऑफ now मैं कल के मूव को सिर्फ और सिर्फ एक शॉर्ट कवरिंग मूव की तरह से देखता हूँ। हाँ बैंक निफ्टी में जरूर थोड़ी सी बाइंग हुई वो डिलीवरी बेस थी उसको हम थोड़ी देर में दोबारा डिस्कस करेंगे।
बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही।